गुड मॉर्निंग बच्चों, कैसे हैं आप लोग? मैं आपकी नीलम में स्टेंट अफ फोर को क्या पढ़ाती हूं? इंदी ग्रामा तो पिछली वीडियो में हम लोगोंने क्या पढ़ा था? विलोम शब्द मैंने बता दिया था विलोम शब्द किसको कहेंगे ठीक है? और मैंने पेज नमबर 60 भी करवा दिया था आए थोड़ा सा रिवाइस कर लेते हैं फिर आगे बढ़ेंगे फर्स्ट में क्यवदी अवासा? दिये गए शब्दों के सही विलोम पर सही का निशान लगाओ ठीक है? जिसका को नमबर दिया था? धूप, धूप का विलोम शब्द क्या होगा? चान घा- नंबर देश देश का विलोम सब विदेश घा- नंबर सच सच का जूट गा- नंबर क्रेप का घृणा जोड़ा बनाकर लिखना है जिसमें से है आकाश, आकाश का केद देवा इपसामपल पाताल फिर मैंने क्या लिखवाय था तेज का धीरे, बीर का कायर, सुगंद का दुर्गंद, सुप का दुख, चर्णा का उतर्णा ठीक है होगया, इतना रिवाइज कर लिए, अब हम लोग आएंगे page number 61 ठीक है क्या दिया हूआ है, 3 number में दिए गय शबदों के विलोम लिखना है ठीकें, दिये यह शब्दू के विलोम लिखो, का नमबर, हित, हित का क्या होगा विलोम, अहित, ठीकें, का नमबर, पूर्ण, पूर्ण का क्या होगा, अपूर्ण, ठीकें, गा नमबर, शुब, शुब का अशुब, ग नमबर शांत, शांत का अशांत, अंग नमबर न्याय, न्याय का क्या होगा, अन्याय, च नमबर आदर, आदर का क्या होगा, अनादर, ठीक है, च नमबर स्वस्त, च नमबर स्वस्त का क्या होगा, अस्वस्त, ठीक है, जो नमबर सुईधा, सुईधा का क्या होगा, आसुईधा, ठीक है, जो नमबर धनी, धनी का क्या होगा, निर्धन, यह नमबर सिक्षित, शिक्षित का क्या होगा, आशिक्षित, ठीक है, 4 number रंगीन शब्दों के विलोम लिखकर वाक्य पूरे करो ठीक है रंगीन जो शब्द दिया हुआ है उसका क्या करना विलोम करके आपको लिखना है उस शब्द का विलोम लिखना है जैसे यहापे देखेगा का नंबर है कवे का रंग, काला और हंस का रंग ठीक है, खानमबर हमें हमेशा सत्य बोलना चाहिए, सत्य का विलूम क्या होगा, असत्य, ठीक है, तो क्या हो जाएगा, खानमबर हमें हमेशा सत्य बोलना चाहिए, असत्य नहीं, ठीक है, गह नमबर धूप तेज है धूप का विलोम क्या होगा छाओ होता है तो क्या होगा धूप तेज है कुछ देर पेड़ की छाओ में बैठते हैं ठीक है आगे बढ़ते हैं गह नमबर पेड़ की पत्तियां कोमल और तना कठोर होता है कोमल का विलोम क्या होगा कठोर ठीक है कोमल का क्या होगा कठोर तो क्या हो जाएगा पेड़ की पत्तियां कोमल और तना कठोर होता है ठीक है अंगा नमबर रमीश को वैपार में डैस की जग रमीश को वैपार में लाव लाव की जगा हानी हुई ठीक है? क्या दिवा हुआ है? चर नमबर खेल में एक की जीत तो दूसरे की हार निश्चित है जीत का विलाव क्या होगा? हार ठीक है? चले इभर रिखाइस करते हैं त्री नमबर त्री का कर नमबर हीत उसका क्या होगा? अहीत घर नमबर पूर्ण उसका अपूर्ण गर नमबर शुब शुब का अशुब घर नमबर शांत शांत का अशांत अंगर नमबर न्याय न्याय का अन्याय चर नमबर आदर का अनाधर, छो नमबर स्वस्त, स्वस्त का अस्वस्त, जो नमबर स्विधा, स्विधा का अस्विधा, जो नमबर धनी, धनी का निर्धन, यह नमबर सिक्षिक, सिक्षिक का अशिक्षिक, ठेक है, फोर नमबर, फोर का का, रंगीन जो शाब्द है, उसका क्या का न विलोम ल सट्य क्या होता है यह बधान हुद nya में हमेशाव सत्य गोलना चाहिए, सत्य क्या क्या ओझा हो जाएगा सत्य नहीं यह बधान, दूब धूब, कह बधन बेखुेए, पेड़ की छोर्चाव में बैखते हैं ठीक है ज्वा नमबर पेड़ की पतिया कोमल कोमल का क्या होगा विलोम कठोर पेड़ की पतिया कोमल और तना कठोर होता है ठीक है अंगा नमबर रमेश को वैपार में लाग की जगा लाब का क्या होगा विलों हानी तो लाग की जगा हानी हुई ठीक है चाह नमबर खेल में एक की जीत जीत का विलों क्या होगा हार तो जीत तो दूसरे की हार निश्चित है ठीक है हो गया आप लोगों बड़ियस इसको complete कर लिजएगा और आप लोगों को homework रहा page number 60 उसका आप लोग learn कीजएगा वो आप लोगों को homework है